खेसारी लाल यादव और सपना चौधरी का एक गाना आया मटक मटक के। गाना ट्रेंडिंग में भी है, गाना वाकई अच्छा है, हम उस गाने को लेकर कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन भोजपुरी में कुछ भी आए और विवाद ना हो ऐसा हो सकता है। चलिए इस गाने से जुड़े विवाद को बताते हैं, शायद सुनकर हंसी आ जाए। हंसी इसलिए कहेंगे क्योंकि भाई ये हंसी वाली बात ही होती है। खेसारी लाल यादव ने चार हजार रुपए में सपना चौधरी के साथ एक हरियाणवी सॉन्ग कर डाला। जी हाँ, अब इस वक्त यही बात मुद्दे की है और आप ये जान लीजिए कि कुल मिला जुला कर बात अब इससे आगे भी बढ़ चुकी है। जी हाँ, आपको ये बता देते हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री में अब ये मुद्दा धीरे धीरे ही सही लेकिन इतना तगड़ा गरमा रहा है कि फिर पवन सिंह और खेसारी लाल यादव के फैंस आमने सामने हैं और बात सिर्फ चार हज़ार पर अटकी हुई है। जी हाँ, आपको बता दें कि ऐसी खबर आ रही है कि भोजपुरी सिंगर खेसारी लाल यादव ने सपना चौधरी के साथ जो डांस किया वो फ्री ऑफ कॉस्ट था, क्योंकि इसके पीछे ये बताया जा रहा है कि सपना चौधरी और खेसारी की दोस्ती, ट्यूनिंग, आप इसे जो भी नाम दे लें, लेकिन खेसारी लाल यादव के लिए ये बात थोड़ी कम जचती है कि उन्होंने बगैर पैसे लिए ये काम किए होंगे। हाँ, ये जो रकम बताई जा रही है चार हज़ार, ये काफ़ी कम है। रकम इससे बड़ी होगी इसका दावा भी हम नहीं करते, क्योंकि इस खबर की पुष्टि ही कहीं से नहीं हुई है। अब खेसारी लाल यादव सलमान खान तो है नहीं कि बिग बॉस जैसे बड़े शो के लिए सलमान ने जैसे एक हज़ार करोड़ फीस चार्ज कर दी, वैसे खेसारी हरियाणवी सॉन्ग में आने के लिए करोड़ों मांग लिए होंगे। हाँ, रकम लाखों में ज़रूर होगी। फिर हम यहाँ ये कह सकते हैं कि हम इस खबर की पुष्टि नहीं कर रहे हैं, लेकिन भाई जब धुआं उठा है तो आग तो लगी ही होगी। आपको ये बता देते हैं कि सारी सुई अटक कर सिर्फ चार हज़ार पर आ जा रही है और अब खेसारी लाल यादव की टीम इस पर लीपा पोती करने के लिए नए नए बयान गढ़ रही है। खैर चाहे जो भी हो, लेकिन चार हजार वाली बात पर आप सहमत हैं या नहीं सहमत हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए।
पाँच हजार दो हजार में जाके दूसरे लैंग्वेज में लोग पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं। भोजपुरी छे भोजपुरी कलाकार हमारे ऑडियंस बनाए हैं पता।